पॉमन तोर पे इंडिया के अंदर सबसे ज्यादा तो सबसे ज्यादा चपाती के रूप में खाया जाता है दूसरा ब्रेड के रूप में खाया जाता है तीसरा पीजा के रूप में खाया जाता है और कुछ हद तक बिस्कुट के रूप में तो मैं आज आपको डिफरेंट ड बारे में उनकी क्या खासियत है और वो किस रूप में ज़्यादा सुटेबल है जैसे हमारी पिछले साल जो रिलीज हुई थी वैराइटी एच्डी 32 इसके अंदर ग्लूटन भी स्ट्रॉंग है और चपाती के रूप में यह वराइटी जितने भी कंजूमर ने कंजूम की है लास्ट इयर उनकी बहुत ही अच्छी रिपोर्ट है खासकर इसके चपाती के तीन ट्रेट हैं अग्वे उसकी अंदर पफिनेस यानि चप चपाती कितना फूलती है उसका कलर कैसा रहता है और जब खाते हैं तो वो कितनी आराम से तूटती है तो इन सारे चारों गुनों के अंदर यह अच्छी पाई है और ज्यादतर कंजूमर की बहुत ही अच्छी रिपोर्ट है दूसरी हमारी जो बहुत ही लार्ज एरिया में ग्रोन वेराइटी है एच्छी उनती सड़ सट उसके बारे में लोगों को पता ही है कि इसकी चपाती ज्यादा तर बहुत वाइट कलर की बनती है और पफिनेस बहुत ही अच्छी आती है तीस चाहसी का मैं कहना चाहूंगा तीस चाहसी का गुलूटन स्ट्रॉंग है तो य तो एक इंडेस्ट्री वाले लोगों के लिये जह खासकर पीजा वगएरा में गेहूं यूज करते हैं चपाती के लिये थी अच्छी है बड़ पीजा वगएरा के लिए बहुत ही अच्छा बेस प्रोवाइड कर सकती है क्योंकि वो पीजा के लिए उनको एक स्ट्रॉंग बेस की रिक्वाइरमेंट होती है जिसमें एक स्ट्रॉंग गुलोटन की नीड होती है गेहों के अंदर हमारी कुछ वैराइटियां जो लास्ट येर परधान मंत्री जी ने बायो फोर्टी फॉइड वैराइटी जो कंट्री को डेडिकेट करी थी उनमें HD 32,89 में है और HI 16,33 है इन दोनों वैराइटीयों के अंदर 32,89 में के अंदर आपकी आइरन की कॉंटेंट जादा है प्रोटीन की कॉंटेंट जादा है HI 16,33 के अंदर जो लेट सोन के लिए वराइटीय है अपने पेनिल सोलर जोन के लिए इसके अंदर आइरन की मात्रा भी जादा है और जिंक की मात्रा भी जादा है और वैसे भी किसान वाई अगर आप नूटृिशनल वैल्यू को बढ़ाना चाहते हैं अपनी क्रोप का तो आप जिंक और नाइट्रोजन का सप्रे हीडिंग के बाद एक परसेंट नाइट्रोजन और पॉइंट परसेंट जिंक वो उसका सप्रे कर सकते हैं तो उससे भी आ आपके ग्रेइन के अंदर